कि jammu कश्मीर में आतंक पर लगातार प्रचंड प्रहार जारी है। jammu कश्मीर के कई इलाकों में सेना का सर्च ऑपरेशन देखा जा रहा है। आतंक की सफाई के लिए सेना का सर्च ऑपरेशन लगातार जारी है। Doda में भी सेना का सर्च ऑपरेशन लगातार जारी है, जहां पर एक आतंकी को पहले ढेर किया जा चुका है और अब ये सर्च ऑपरेशन काफी तेजी के साथ चलाया जा रहा है। कई इकाइयां, 19 इकाइयां जो है वो बनाई गई हैं, जिन्हें अलग अलग इलाकों में तैनात किया गया है और इन इकाइयों को जो है अलग तरीके से लीड किया जाएगा, क्योंकि आप देखिए महज एक महीने बाद चुनाव है, विधानसभा चुनाव है और ऐसे में सख्ती और बढ़ा दी गई है। तमाम तरह के नाकों पर जो है वहां पर चेकिंग की जा रही है। सुरक्षा बल लगातार वहां पर मौजूद हैं और चप्पे चप्पे पर पैनी नजर सुरक्षा बलों की देखी जा रही है। इसके अलावा कई ऐसे महत्वपूर्ण कदम हैं जो अब लगातार उठाए जा रहे हैं और पूरी कोशिश ये है कि विधानसभा चुनाव से पहले इन आतंकियों का यहाँ से सफाया कर दिया जाए। वहीं jammu में बढ़ते आतंकी हमलों ने सरदर्दी बढ़ा दी है। jammu में आतंकवाद को मुंहतोड़ जवाब दिया जा रहा है। jammu कश्मीर में 2024 में 11 हिट एंड रन के मामले सामने आए। 2024 में आतंकियों ने 28 लोगों की हत्या की थी। सेना, सुरक्षा बल और नागरिकों की हत्या, सुरक्षा बलों ने 28 आतंकवाद रोधी अभियान चलाए थे। jammu में 80 से 90 कट्टर विदेशी आतंकी एक्टिव बताए जा रहे हैं, जिनका सफाया करने के लिए सुरक्षा बल लगातार सर्च ऑपरेशन चला रहे हैं। पैनी नजर चप्पे चप्पे पर बनाई हुई है और पूरी कोशिश ये है कि चुनाव से पहले इनका सफाया कर दिया जाए। तो jammu में आतंकवाद को लगातार मुंह तोड़ जवाब दिया जा रहा है। 2024 में 11 हिट एंड रन के मामले सामने आ चुके हैं। आतंकियों ने 28 लोगों की जान ली है। 2024 में सेना, सुरक्षा बल और नागरिकों की हत्या इसमें शामिल है और अब मुंहतोड़ जवाब इन्हें दिया जा रहा है। वहीं हाल ही के दिनों में jammu और कश्मीर में आतंकवादी हमलों में अचानक से तेजी देखी गई है। jammu कश्मीर में आतंकी वारदातों में अचानक से तेजी के बाद सुरक्षा एजेंसियां अलर्ट पर हैं। आतंकियों के सफाई के लिए jammu कश्मीर के अलग अलग इलाकों में सेना का ताबड़तोड़ सर्च ऑपरेशन लगातार जारी है। देखिए ये रिपोर्ट।
jammu कश्मीर में आतंकियों का होगा पूरा हिसाब। घिर गए आतंकी, अब खात्मे की तैयारी। jammu कश्मीर से होगा आतंक का सफाया, देश के दुश्मन जाएंगे जहन्नुम। jammu कश्मीर में जारी है ऑपरेशन क्लीन। हाल के दिनों में jammu कश्मीर में आतंकवादी हमलों में अचानक से तेजी देखी गई है। jammu कश्मीर में आतंकवादी वारदातों में अचानक से तेजी के बाद सुरक्षा एजेंसियां अलर्ट पर हैं।
आतंकियों के सफाई के लिए jammu कश्मीर के अलग अलग इलाकों में सेना का ताबड़तोड़ सर्च ऑपरेशन जारी है। jammu कश्मीर में सेना के जवान कई जगहों पर पूरे जंगल को घेर कर सर्च ऑपरेशन चला रहे हैं। जंगलों में आतंकवादियों की मौजूदगी की सूचना मिलने पर सेना के जवान लगातार तलाशी अभियान चला रहे हैं। पिछले कुछ दिनों से jammu के तमाम इलाकों में आतंकी घटनाओं में इजाफा हुआ है। jammu क्षेत्र के पहाड़ी इलाकों में आतंकी घटनाओं में उछाल 11 अक्टूबर 2021 के बाद से देखने को मिली है। करीब एक दशक बाद ये देखने को मिला है कि कश्मीर की बजाय आतंकी घटनाएं jammu में ज्यादा देखने को मिल रही है। jammu के पहाड़ी जिलों में बढ़ रही इन आतंकी घटनाओं पर कई रक्षा विशेषज्ञों ने चिंता जताई है। रक्षा विशेषज्ञों का कहना है कि यदि जल्द ही कोई ठोस कदम नहीं उठाए गए तो स्थिति हाथ से बाहर जा सकती है।
पिछले कुछ दिनों से जो आप jammu रीजन में अटैक्स का अपसर्ज देख रहे हैं, इसमें इस 600 एसएसजी कमांडोज एयरमार्क इस काम के लिए किए गए, जिसमें से काफ़ी अंदर आ चुके हैं और कुछ अंदर आने की कोशिश कर रहे हैं। ये मुझे लगता है एक्ट ऑफ वॉर है और इसमें इनकी कोशिश है 16 कोर और 15 कोर को पूरी तरह इन्वॉल्व करना, उसको एंगेज करना इस जंग में। ये इनका एक शाहिद सलीम लेफ्टिनेंट कर्नल है जो रिपोर्ट्स के मुताबिक अंदर आ चुका है और वो ये सारे ऑपरेशन डायरेक्ट कर रहा है। इन्होंने लोकल नेटवर्क, जो जिहादी नेटवर्क है, लोकल स्लीपर सेल्स, उनको एक्टिवेट किया है। तो मुझे लगता है ये कोवर्ट वॉर है पाकिस्तान ने जो लॉन्च की है और भारत अकॉर्डिंगली इसको डील करे।
अनुच्छेद 370 और 35A के निरस्त होने के बाद jammu क्षेत्र में आतंकवादी हमलों में बढ़ोतरी हुई है। माना जा रहा है कि आतंकियों ने अपना ध्यान कश्मीर से हटाकर jammu पर केंद्रित कर लिया है। अनुच्छेद 370 के खात्मे से पहले आतंकियों का फोकस कश्मीर के इलाकों पर था, लेकिन अब jammu क्षेत्र के पहाड़ी इलाकों में आतंकी गतिविधियां बढ़ी हैं। धारा 370 और 35A के निरस्त होने के बाद कश्मीर घाटी में आतंकी पारिस्थितिकी तंत्र पर एक बड़ी कार्रवाई हुई। सुरक्षा बलों ने क्षेत्र में अपने आतंकवाद विरोधी अभियान तेज कर दिए। घाटी में हुई मुठभेड़ों में कई शीर्ष आतंकी कमांडरों को मार गिराया गया। इस वजह से घाटी में स्थिति सामान्य होने लगी, लेकिन इसके बाद आतंकियों ने अपनी रणनीति बदल दी। उन्होंने अपना ध्यान jammu क्षेत्र के पहाड़ी जिलों की ओर केंद्रित कर दिया। आतंकवाद का पनाहगाह पाकिस्तान jammu कश्मीर को दहलाने की अपनी साजिशों से बाज नहीं आ रहा है।